नॉलेज बूस्टर की तीसरी कड़ी में हम समास के महत्वपूर्ण 20 प्रश्नों को साझा करेंगे व्याख्यात्मक रूप से। आशा करते हैं कि यह वीडियो आपके लिए अत्यंत महत्वपूर्ण सिद्ध होगा। तो पहला प्रश्न बिना किसी देरी के देखते हैं, जो कि इस प्रकार है कि जलवायु किस समास का उदाहरण है। तो सही विकल्प है द्वंद्व समास का। द्वंद्व समास की परिभाषा आप जानते हैं कि जिस समास में दोनों पद प्रधान होते हैं वहाँ पर क्या होता है, द्वंद्व समास होता है। अर्थात जो जलवायु है अगर इसका आप विग्रह करते हैं तो और या आ शब्द आता है। तो जब हम जलवायु समास का विग्रह करते हैं, शब्द का विग्रह करेंगे तो जल और वायु आएगा, ठीक है, तो और आया अर्थात यहाँ पर द्वंद्व समास होगा। अगला प्रश्न देखते हैं जो कि इस प्रकार है कि चराचर किस समास का उदाहरण है। तो चराचर भी द्वंद्व समास का उदाहरण है। क्यों चराचर द्वंद्व समास का उदाहरण है? द्वंद्व समास में हम जानते हैं कि दोनों पद प्रधान होता है। अगर हम इसका विग्रह करते हैं तो और या या शब्द आ, आता है। तो चराचर का अगर हम विग्रह करेंगे तो चर और अचर आएगा, ठीक है। या आप ये भी समझ सकते हैं कि जो द्वंद्व समास होता है, अगर इसका ट्रिक देखेंगे आप तो यह एक दूसरे के विलोम होते हैं या एक दूसरे के पूरक होते हैं। तो चर और अचर एक दूसरे के विलोम है, अर्थात यहाँ पर द्वंद्व समास होगा। अक्सर आपको पढ़ाया जाता है कि जैसे कि बीच में अगर डैश दिखाई देता है तो वहीं पर क्या होता है, द्वंद्व समास होता है। परंतु आप इसे बिल्कुल नहीं याद करेंगे, क्योंकि देखा आपने कि जलवायु में जैसे माता डैश पिता, तो यहाँ पर क्या होगा, बताया जाता है कि द्वंद्व समास होगा। परंतु आपने देखा कि जलवायु में भी बीच में डैश नहीं था और ना ही चराचर में ही था, परंतु यह दोनों क्या थे, द्वंद्व समास के उदाहरण थे। तो आप द्वंद्व समास की परिभाषा याद करेंगे कि दोनों ही शब्द क्या होते हैं, प्रधान होते हैं, यानी पूर्व पद और उत्तर पद दोनों प्रधान होते हैं। और अगर हम इसका विग्रह करते हैं तो और या या शब्द इनके बीच में आता है, जैसे जल और वायु, चर और अचर। या आप इस तरह से भी याद कर रख सकते हैं कि जो दोनों शब्द होते हैं वो एक दूसरे के या तो विलोम होते हैं या एक दूसरे के पूरक होते हैं। जैसे जलवायु, जल और वायु एक दूसरे के पूरक हैं, जबकि चराचर, चर और अचर एक दूसरे के क्या है, विलोम है। अब देखिए अगला प्रश्न है कि सतसई किस समास का उदाहरण है। सतसई अगर हम इसका विग्रह करेंगे तो आपके पास विग्रह होगा कि 700 दोहों का समूह, 700 दोहों का समूह अर्थात सतसई, ठीक है। अब पूछा है कि सतसई किस समास का उदाहरण है, तो यह होगा द्विगु समास का उदाहरण। क्यों होगा? क्योंकि आप परिभाषा जानते हैं कि जिस समासी शब्द या समस्त पद का पूर्व पद संख्यावाची विशेषण हो तथा समस्त पद समूह का अर्थ देता हो, द्विगु समास कहलाता है। यानी जिसका पूर्व पद संख्या की ओर संकेत करता है, वहाँ पर क्या होता है, द्विगु समास होता है। तो सत सही में आपने देखा अगर विग्रह करने पर क्या आता है, सात सौ दोहों का समूह। तो सात क्या है, एक संख्यावाची शब्द है, अर्थात यहाँ पर क्या होगा, द्विगु समास होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, कमल नयन में समास है। कमल नयन में कौन सा समास है? तो कर्मधारय समास है। क्यों कर्मधारय समास है कमल नयन में? क्योंकि अगर कमल नयन का हम विग्रह करेंगे तो होगा कमल नयन का विग्रह कमल के समान नयन। और आपने कर्मधारय समास की परिभाषा पढ़ी होगी कि जिस समास में उत्तर पद, यानी उत्तर पद कौन, दूसरा पद प्रधान होता है तथा दोनों पदों में विशेषण, विशेष्य या उपमेय उपमान का संबंध होता है, उसे हम क्या कहते हैं, कर्मधारय समास करते हैं। अब देखिए कमल नयन में समास है, कर्मधारय समास हमने बताया, क्योंकि कमल नयन का विग्रह करने पर कमल के समान नयन होगा। और यह क्या है, कमल के समान नयन, कमल क्या है, उपमेय है और नयन क्या है, उपमान है। अर्थात यहाँ पर उपमेय और उपमान का संबंध है, अर्थात ये क्या होगा, कर्मधारय समास का उदाहरण होगा। या आपसे अगर पूछ दिया जाए कि महाराज किस समास का उदाहरण है, तो महाराज क्या है, महा क्या है, विशेषण है, और राज क्या है, विशेष्य है। तो यहाँ पर भी क्या होगा, कर्मधारय समास का उदाहरण होगा। यानी जो पूर्व पद और उत्तर पद विशेषण या विशेष्य के रूप में संबंध रखते हो या उपमेय और उपमान के रूप में संबंध रखते हो, वहाँ पर क्या होता है, कर्मधारय समास होता है। अगला प्रश्न हम देखेंगे इसी कड़ी में। पांचवा प्रश्न कहता है कि भूखमरा किस समास का उदाहरण है। तो जो भूखमरा, तीन विकल्प दिए गए हैं, कर्मधारय समास, तत्पुरुष समास या अव्ययी भाव समास। तो आप देखेंगे भूखमरा का अगर हम विग्रह करें तो होगा भूख से मरा। और आपने पढ़ा होगा कि तत्पुरुष समास में क्या होता है कि अगर हम विग्रह करते हैं तो उसके बीच कोई विभक्ति चिन्ह आता है। और भूख से मरा क्या होगा, तत्पुरुष समास का उदाहरण होगा। अब देखिए अगला प्रश्न है कि वनवास किस समास का उदाहरण, क्यों भूख से मरा, भूख से मरा यानी यहाँ पे से क्या है, विभक्ति चिन्ह आया, अर्थात यहाँ पर क्या है, तत्पुरुष समास का यह उदाहरण। अब देखिए अगला प्रश्न हम देखते हैं जो कि इस प्रकार है कि वनवास किस समास का उदाहरण है। तो वनवास, वन में वास में क्या है, विभक्ति चिन्ह आया, अर्थात यहाँ पर भी तत्पुरुष समास होगा। अब देखिए अगला प्रश्न है कि रातों रात में समास है, रातों रात में कौन सा समास है? तो रातों रात का विग्रह हम करेंगे तो रात ही रात में, अगर देखिए एक ही शब्द दोहरा कर आए, यानी कि जैसे रात रात दोनों दोहरा कर एक ही जैसा शब्द है परंतु दोनों दोहरा के आता है, तो वहाँ पर क्या होता है, अव्ययी भाव समास होता है। तो बिना आप हिचकिचाए क्या करेंगे, जब एक ही शब्द जैसे कानों कान, रातों रात, ठीक है, ऐसे शब्द दिखाई दे जैसे घड़ी घड़ी, हम्म, तो वहाँ पर आप क्या करेंगे, आंख बंद करके अव्ययी भाव समास टिक कर देंगे, क्योंकि अव्ययी भाव समास की परिभाषा आपने पढ़ी होगी कि इस समास का पहला पद अव्यय तथा प्रधान होता है और दूसरा पद संज्ञा होता है। इस समास में समस्त पद अव्ययी बन जाता है, इसमें किसी विभक्ति चिन्ह का प्रयोग नहीं होता, ठीक है। वाक्य में प्रयोग करने पर इसका रूप नहीं बदलता है, यानी या आप एक ट्रिक भी याद करेंगे कि अव्ययी भाव समास जो होता है उसका पहला पद यानी जो पूर्व पद होता है वो अत्यंत छोटा होता है, या तो उपसर्ग होता है, या तो आप एक ट्रिक और याद करेंगे कि एक ही शब्द जब दो बार आता है, जैसे रात रात दो बार आपको दिखाई दिया तो वहाँ पर भी अव्ययी भाव समास का उदाहरण होता है। अगला देखिए प्रश्न है, निःसंदेह में कौन सा समास है? निःसंदेह यानी अगर इसका विग्रह करेंगे तो होगा बिना संदेह के, तो यहाँ पे भी क्या होगा, अव्ययी भाव समास होगा। अब देखिए चौराहा किस समास का उदाहरण है? तो चौराहा हमने आपको बताया कि जहाँ पर पहला पद क्या हो, चार राहों का समूह, ठीक है, अगर हम इसका विग्रह करेंगे तो जहाँ पर पहला पद संख्यावाची हो वहाँ पर क्या होता है, द्विगु समास, सॉरी द्विगु समास होता है। अब देखिए अगला प्रश्न है कि जीवन मुक्त, अगर हम इसका विग्रह करेंगे तो होगा जीवन से मुक्त, से यहाँ पे विभक्ति चिन्ह है, अर्थात यहाँ पर तत्पुरुष समास होगा। आशा करती हूँ कि ये 10 प्रश्न आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आए होंगे। अगर नहीं आए तो आप कृपया हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करें, हम फिर से इस वीडियो को अच्छी तरह समझाने की कोशिश करेंगे। अब देखिए, अब यहाँ पर कुछ उदाहरण दिए गए हैं, बस समास आपको बताना है कि कौन से समास का ये सब उदाहरण है। तो पहला प्रश्न है कर्मवीर। तो कर्मवीर का अगर हम विग्रह करते होंगे तो होंगे करते हैं तो होगा कर्म वे वीर। तो में आया कर्म में वीर, यानी अपने कर्म में वो क्या है, वीर है। तो में क्या है, विभक्ति चिन्ह है, ठीक है। तो वहां पर क्या होगा, तत्पुरुष समास होगा। देश प्रेम, देश के लिए प्रेम के लिए आया तो यहाँ पर भी एक विभक्ति चिन्ह आया, अर्थात यहाँ पर क्या होगा, तत्पुरुष समास होगा। अब देखिए जहाँ पर यथा शब्द आए या उपसर्ग आए या पहला शब्द अत्यंत छोटा हो, वहां पर क्या होता है, अव्ययी भाव समास होता है। या आपने परिभाषा पढ़ी होगी कि जिसका पूर्व पद क्या हो, अव्यय हो, वहां पर क्या होता है, अव्ययी भाव समास होता है। तो यथा साध्य, यथा क्या है, अव्यय है, अर्थात यहाँ पर अव्ययी भाव समास होगा। इसी तरह यथा संभव है तो इसका भी पूर्व पद यथा है, या आप ये भी समझ लीजिए कि अव्यय है, अर्थात यह भी अव्ययी भाव समास का उदाहरण होगा। अगला प्रश्न देखिए, सादर। सादर अर्थात आदर के साथ, इसका पूर्व पद अगर देखें साथ तो ये स, प्लस आदर, ठीक है, यानी आदर के साथ। स क्या है? अत्यंत छोटा है और उपसर्ग भी, अर्थात यहाँ पर अव्ययी भाव समास होगा। कानो कान, हमने कहा कि एक ही शब्द जब दोहरा कर आता है तो वहां पर भी क्या होता है? अव्ययी भाव समास होता है। तो यह भी क्या होगा? अव्ययी भाव समास का उदाहरण होगा। अब अगला प्रश्न है कि यथा विधि, यथा शब्द आया, अर्थात यह भी क्या होगा? अव्ययी भाव समास का उदाहरण होगा। अब देखिए अगला प्रश्न है कि आजन्म यानी जन्म भर, आ क्या है? एक उपसर्ग है या अत्यंत छोटा है, अर्थात यहाँ पर भी क्या होगा? अव्ययी भाव समास होगा। भर पेट यानी पेट भर के, तो यह भी क्या है? अव्ययी भाव समास का उदाहरण है। आमरण, आमरण यह भी क्या है? अव्ययी भाव समास का उदाहरण, यानी मृत्यु तक अगर इसका विग्रह करेंगे तो। अगर आपने हमारे समास वाली ट्रिक के वीडियो नहीं देखे हैं तो आप कृपया हमारे डिस्क्रिप्शन में चेक कर लें, वहाँ पर आपको मिल जाएगा, या आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, वहाँ भी हम आपको लिंक प्रोवाइड कर देंगे। धन्यवाद। जय हिंद, महादेव।